Hello दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना wood work zk YouTube channel. मेरा नाम है Zaheer. मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ जैसे कि आपको ये गोलाई जो कटिंग करनी होती है, गोलाई किस तरीके से कटिंग करनी होती है। जैसे आपने देखा, जैसे आप मेरे पास काफ़ी कमेंट आए थे कि किस तरीके से गोलाई काटते हैं, कटिंग करते हैं, किस तरीके से इसको लगाते हैं, तो उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। जैसे कि हम एक्रेलिक भी लगाते हैं, एक्रेलिक जो हमने ये लगाई है किस एडहेसिव से लगाई है, वो पूरी जानकारी आपको मिलेगी गोलाई कटिंग की। और इसकी हमारे इधर हमने ये लगाया, इसका मैं प्रोसेस दिखाऊंगा आपको किस तरीके से कटिंग करना चाहिए। अगर आप जैसे एक पीस लगाते हो, बड़े पीस में कटिंग किस हिसाब से करनी चाहिए, किस चीज़ से करनी चाहिए, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि पूरी वीडियो देखने के बाद तक आपको पता चलेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दीजिए जिसमें नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो पूरा देखना, प्रॉपर देखना, ध्यान से देखना, तभी पूरी जानकारी आपको मिलेगी। तो वीडियो में चलते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए wood work zk YouTube channel को, साथ में ही बेल आइकन दबाएं सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं, इसमें वीडियो में गोलाई काटने का तरीका मैं बताने वाला हूँ, किस तरीके से गोलाई काटी जाती है। एक गोलाई काटने का आसान तरीका आप इस वीडियो में देख सकते हैं, जान सकते हैं किस तरीके से गोलाई काटी जाती है। बहुत ही आसान तरीका इस वीडियो में जान सकते हैं। रूटर से गोलाई कैसे काटी जाती है, जो अपना ट्रिमर होता है, ट्रिमर से गोलाई किस तरीके से काटी जाती है। सबसे पहले हम इसकी एक ठल खोल लेते हैं, जिसमें नीचे की एक ये ठल होती है, ठल खोल के अपने इसमें बिट लगाएंगे। जो हमारा इसमें गोलाई काटने वाला बिट आता है, ये देख रहे हैं अपना, जैसे कि आपका 12 mm है, 6 mm का बिट है, तो उसको लगा के आप काट सकते हैं। एक अपना जैसे आपको एक फर्मा बनाना, फर्मा बनाने के बाद आप देख रहे हैं इसमें सबसे पहले हम ठल को खोल लेते हैं, इसमें स्क्रू होते हैं और इसका अपना बिट खोल लेते हैं। जैसे कि हमें बिट लगाना है इसमें, ये आप बिट देख रहे हैं, इसमें बिट हमारा ये एक्रेलिक काटने का, जैसे टेप काटने का होता है तो उसको प्लान करने के लिए होता है। तो जैसे इसमें एक बिट लगा रखा हमने, प्लान करने वाला बिट है। जो एक्रेलिक फालतू होती है, माइका फालतू होती है, उसको कटिंग कर सकते हैं आसानी से, वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। सबसे पहले हम एक फर्मा बना लेते हैं। फर्मा बनाने के बाद किस तरीके से कटिंग की जाती है आप इस वीडियो में जान सकते हैं और देख सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका ये अपना। सबसे पहले आपको एक अपने ठल को खोलने हैं, नीचे जो हमारे स्क्रू होते हैं तो उसको स्क्रू को निकालने हैं, अपने खोलने हैं। तो इस तरीके से एक फर्मा बनाना है। एक प्लाई का 6 mm प्लाई का ले सकते हैं, फर्मा बना सकते हैं साइज़ के हिसाब से किस तरीके से आपको कटिंग करनी है। सबसे पहले आपको अपना नाप लेना, नाप लेके आप इस तरीके से ठल से तो साइज़ नाप के आप बी सेंटर में इसको अपना कस सकते हैं ट्रिमर को। ट्रिमर का तरीका आप जान सकते हैं इसमें, जैसे कि बी सेंटर में आना चाहिए, जिसमें कि हमारी गोलाई काटने में एक आसानी रहनी चाहिए। गोलाई काटने का तरीका जो होता है, कटर से भी मैंने एक वीडियो बना रखा था, कटर से किस तरीके से गोलाई काटी जाती है। अगर छोटी गोलाई है तो आप ट्रिमर से कर सकते हैं। तो इसमें देख सकते हैं रूटर से अपना रूटर बड़ा वाला, तो उससे भी कटिंग कर सकते हैं, अपनी गोलाई काट सकते हैं। अगर ट्रिमर है तो आप इससे भी कटिंग कर सकते हैं, आराम से हो जाती है, कोई इसमें परेशानी वाली बात नहीं है, बहुत ही आसानी से हो जाती है। सबसे पहले हमारे को साइज़ जैसे इसमें स्क्रू के हैं तो उस तरीके से अपने एक फर्मा बनाने के समय आपको स्क्रू के साइज लेने हैं, जैसे कि निशान लेना, बीच सेंटर में आपको ये लगाना, साइड में जो सिरे पे लगाना। सबसे पहले आप देख रहे हैं इसमें स्क्रू, हम जहाँ पे स्क्रू की जगह है वहीं पे अपने ड्रिल करके स्क्रू इसमें टाइट करेंगे। जो हमारा फर्मा है, गुनिया से निशान लेने हैं आपको, तो जहाँ पे अपने निशान का जो साइज़ है वहीं पे निशान लेने हैं। उस तरीके से आप देख रहे हैं जैसे वीडियो में, तो इससे काट सकते हैं, कटिंग कर सकते हैं। तो जैसे कि कुछ छोटे पीस होते हैं कटिंग करने के लिए, तो इससे ही कर सकते हैं आप ट्रिमर से, तो इससे आसानी से हो जाता है और इसमें सफाई बहुत अच्छी आती है। जैसे कि हम जिक्सर मशीन से करते हैं, जिक्सर मशीन से फिनिशिंग नहीं आती, रूटर से बढ़िया फिनिशिंग आ जाती है। एक फर्मा बना के आप कटिंग आसानी से कर सकते हैं। तो ये हमारा जैसे आप देख रहे हैं इसमें हम ड्रिल करेंगे। ड्रिल करने के बाद अपने स्क्रू में स्क्रू के हिसाब से उतने बड़े ही सुराख करने होते हैं, होल करने होते हैं, जिसमें कि आसानी से आपके स्क्रू लग सकते हैं ठल वाले। तो उस तरीके से आप देख रहे हैं जैसे कि इसमें हमारा ये 5 mm का बिट है, तो उससे अपना ड्रिल कर सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें वीडियो में। और इसके बाद नीचे की जैसा इसका कैप होता है, कैप के हिसाब से आप उसमें गुर्जिश कर सकते हैं, जिसमें कैप आपका अंदर बैठना चाहिए स्क्रू का, जिसमें कि आपका नीचे अड़ेगा नहीं। और आपने देखा होगा जैसे अगर प्लेन जगह पे कटिंग करनी होती है, जैसे लैमिनेट वाला पीस होता है, तो उससे भी आसानी से कर सकते हैं। तो इस वीडियो में देख सकते हैं इस तरीके से अपना गुर्जिश करके आप स्क्रू लगा सकते हैं इसमें। तो इसी तरीके से आपको गुर्जिश करनी है। अगर आपके पास गुर्जिश वाला ये बांसुरी वेट है तो उससे गुर्जिश कर सकते हैं। तो इसमें अगर आपको जैसे ये लेना भी है, ख़रीदना भी है, तो इसको ख़रीदने का इसका जैसे आपको कहाँ से ख़रीदना चाहिए, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से इसको आसानी से ख़रीद सकते हैं। आप देख रहे हैं ये अपना गुर्जिश करने के बहुत काम आता है बिट। और इसके बाद अपना ये ट्रिमर का अपना ठल बांध सकते हैं वहीं पर ही। जैसे कि हमने एक फर्मा बना रहे हैं, फर्मा बनाने के बाद अपना ये देख रहे हैं इसमें स्क्रू लगाने के बाद अपना जैसा हमारा प्रॉपर टाइट हो जाएगा, तो टाइट होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से अपना ये चलेगा। तो बहुत ही आसान है, इस वीडियो में आप जान सकते हैं। तो अपने चारों पीस इसमें जैसे चारों स्क्रू हैं तो वो चारों टाइट करने हैं आपको। आप देख रहे हैं इसमें इसी तरीके से आपको टाइट करने हैं, जैसे कि आपका जगह है उस हिसाब से। और उसमें चारों ही आपको स्क्रू लगाने होते हैं। और इसमें अगर आप कम लगाते हो तो ये हिल जैसे अपना लूज़ रह जाता तो उसमें बबलिंग देता। तो इस तरीके से आप इन चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखें, सही प्रॉपर तरीके से टाइट करें। और आप देख रहे हैं नीचे अपना प्लाई में जो हमारा ये 6 mm की हमने जो प्लाई लगाई है उसमें अपना जो आपको ड्रिल करनी है इसमें इस तरीके से अपना जैसे रूटर है, रूटर का बिट है वो आराम से आप लूज़ करके थोड़ा सा बिठा सकते हैं, जिसमें कि इसका होल है जहाँ पे इसके जो कटिंग करने का बिट आराम से बाहर निकल आया। इस तरीके से इसको अपना ट्रिमर कर सकते हैं। ये देख रहे हैं ये हमारा गोलाई काटने में बहुत ही काम आता है। जैसे कि आपने देखा होगा गिलास वाले डोर्स होते हैं, उसमें भी अगर हम कटिंग करते हैं तो लेमिनेट लगा लेते हैं, तो उसके बाद अपनी कटिंग कर सकते हैं। बहुत ही फिनिशिंग से कटिंग हो जाती है इससे, जिस तरीके से भी आपको करनी होती है। तो इसका मैंने वो वीडियो भी बना रखा है किस तरीके से गिलास वाले डोर जो हम किचन में लगाते हैं जैसे आपने बिना प्रोफाइल के जो अपने वुडन वाले लगाने हैं, अपने जो प्लाई में लगाते हैं हम, तो उसमें अपनी कटिंग कर सकते हैं। ये देखने बीच सेंटर में, उसके बाद हम बीच सेंटर का जो अपना जहाँ पे हमारा स्क्रू लगेगा वहीं का निशान लेना और कितनी बड़ी आपको गोलाई काटनी होती है तो आप देख सकते हैं सीधा निशान लेना आपको, जैसे बिट का है आपका तो वैसे ही निशान आपको लगाना, एक पेंसिल इस तरीके से लगाना। फिर आपको इसकी जो चौड़ाई है, चौड़ाई के हिसाब से आपको नापना होता है। जैसे कि हम इसकी जो गोलाई काटेंगे तो ये 26 इंची चौड़ाई में कटेगा। तो इस तरीके से अपना देख रहे हैं 13 इंच में हम इसका अपना निशान लेंगे जो हमारा फर्मा है। तो बिट आपको बाहर की साइड से पकड़ के अपना इंच टेप से नापना इस तरीके से, जैसे हम नाप रहे हैं वैसे ही नापना अपना। उसी तरीके से अपना ड्रिल का निशान आपको लेना, वहीं पे अपना स्क्रू लगाना होता है। ये देख रहे हैं वहीं पे अपना ड्रिल करके आप स्क्रू लगा सकते हैं। इसी तरीके से आपको लगाना, ये सबसे बेस्ट तरीका। अगर आपने और भी तरीके से आपको आता है तो उससे भी कर सकते हैं। बाकी सबसे बेस्ट तरीका यही है गोलाई काटने का। बहुत ही अच्छी गोलाई कट जाती है फिनिशिंग से। और इसमें जो हमारा जो गोलाई है कितने इंची काटनी है आपको, उस तरीके से आपको फर्मा बनाना होता है। जैसे कि ये 26 इंची है तो 13 इंची का हमने निशान लिया है। अगर आपकी 24 इंची है तो 12 इंची का। उस तरीके से आप अपना साइज जिस हिसाब से आपकी गोलाई है तो उसका डिवाइड करके आप उस तरीके से अपना निशान ले सकते हैं। जैसे कि आपको गोलाई काटनी है तो इसमें साइज़ आपका वैसे ही मेजरमेंट करना होता है, जैसे हमारी गोलाई जितने इंची कटी है उस तरीके से। इसमें मैं आपको काट के दिखाऊँ किस तरीके से कटिंग होती है। अगर आपको एक्रेलिक भी काटनी है तो वो भी मैं आपको काट के दिखाऊंगा किस तरीके से एक्रेलिक कटिंग होती है। तो इसमें देख रहे हैं ये 12 mm का जो हमारा HDHMR board है, तो इसमें अपनी जो कटिंग करनी है इस तरीके से करनी है। नीचे अपनी पट्टी रख के, जैसे कि आपका टाइल्स में नहीं लगे या पत्थर है नीचे, तो उन चीज़ों का ध्यान रखना। नीचे आपको उतना ही पैकिंग लगाना होता है जितने आपकी कटिंग हो जाती है इसमें, उस तरीके से आपका वेट नीचे टकराना चाहिए। इस तरीके से आप देख रहे हैं, पहले आप इसको साइज में देख लें, अपना मेजरमेंट जैसे आपने करा उस तरीके से ठीक है, तो इस तरीके से अपनी कटिंग कर सकते हैं। अब हम इसको चालू करेंगे, अब इसकी कटिंग करेंगे। आप देख रहे हैं इसी तरीके से इसमें जैसे आपका जो राइट हैंड से घुमा कर चलाना होता है, जैसे हम चलाते हैं इसको तो लेफ्ट हैंड या राइट हैंड से जैसे आपका रोटर का जिस जिधर को चक्कर होता है उस तरीके से अपना देखना है कि पीछे को खींचना या आगे को उसको चलाना होता है, उस तरीके से अपनी कटिंग करनी होती है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं इसको आराम से चलाना है, कोई जल्दबाजी नहीं है और आसानी से आप इससे कर सकते हैं। जो हमारा कटर होता है, कटर को हम घुमा तो लेते हैं, उसमें फिनिशिंग नहीं आ पाती इतनी जितनी रूटर से आती है। जैसे कि आपका जो छोटी गोलाई होती है तो अपने ये रूटर ट्रिमर से ही होती है। अगर आपकी बड़ी है तो गोलाई आप कटर से भी काट सकते हैं, वो उससे जल्दी कट जाती है। अगर आपका जैसे ज़्यादा बड़ा गोलाई का पीस होता है तो उसको आसानी से काट सकते हैं। मैंने उसका वीडियो बना रखा है। जैसे टीवी पैनल पर अगर आपकी जैसे गोलाई आ जाती है, बड़े जैसे बेड बनाते हैं तो उसमें गोलाई आती है, तो उसको उससे कर सकते हैं आप आसानी से। ये देख रहे हैं इस तरीके से आराम से कटिंग करनी है आपको, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है और आराम से ही आपको ये ट्रिमर घुमाना। इस तरीके से अपनी कटिंग आप देख रहे हैं फिनिशिंग के साथ अच्छी, यानी कि इसमें कटिंग हो जाती है। आप देख रहे हैं जैसे जितना मोटा बीट होता है, जैसे ये 12 mm है हमारा, तो 12 mm के हिसाब से इसमें कटिंग हो रही है। जो हमारा बीट का साइज़ है तो उस तरीके से अपना बीट आप लगा सकते हैं अपने ट्रिमर में। तो साइज़ के हिसाब से आपको कितनी मोटी गोलाई काटनी है, जैसे कि इसमें झिरी कितनी मोटी कटेगी, तो उस तरीके से इससे झिरी भी काट सकते हैं। अगर हम जैसे दरवाज़ों में झिरी काटते हैं, जैसे हम प्लाई लगाते हैं उस तरीके से अपनी कटिंग कर सकते हैं इससे। और ये आप देख सकते हैं इसी तरीके से आपको ट्रिमर्स घुमाना है आराम से। जितनी गोलाई आपकी, जैसे कि आपकी गोलाई 13 इंची गहरी है, अगर आपकी 12 इंची गहरी है तो उस तरीके से अपने साइज़ लेके अपना मेजरमेंट करके कटिंग कर सकते हैं। ये देख रहे हैं ये पूरी हमारी जैसे गोलाई घूम चुकी है, तो इसको आप फ्री जैसे अपना रूटर हो जाता है ये ट्रिमर, तो अपना पीछे को आप इस तरीके से घुमा सकते हैं और देख सकते हैं कहाँ तक आपकी गोलाई है, जहाँ तक आपका निशान है उस तरीके से आपकी कटिंग हो गई है या नहीं हुई है। इस तरीके से ये हमारी कटिंग हो गई है। आप देख सकते हैं ये पूरा अपना प्रकार में इस तरीके से अपना ये गोलाई घूम गया है। इसके बाद आप देख सकते हैं इसी तरीके से आपको देखना अपना ये सही है आपका। तो इसके बाद हमारे जैसे हम कटिंग करेंगे साइडों का जैसे हमारे 5-5 इंच के पीस हैं या 6 इंची का जो भी आपका साइज़ बनता है उस तरीके से अपना साइज़ नाप के आप कटर से कटिंग कर सकते हैं। जो लंबा पीस है उसको कटर से कर सकते हैं, जैसे कि आपके लंबा पीस होता तो लंबे पीस के इस तरीके से कटिंग कर सकते हैं। तो जैसे आपका मेजरमेंट है उस तरीके से अपना मेजरमेंट सही तरीके से लेना आपको, जैसे हम ले रहे हैं वैसे ही आपको कटिंग करनी होती है, उसी तरीके से अपनी ये कर सकते हैं। कटर से ही आपकी कटिंग हो गई है। और इसमें आपको मैं दिखा देता हूँ किस तरीके से ये आर्च है। आर्च से जैसे कि अगर आपका कहीं पर डिज़ाइन बनता है वहाँ ज़रूरत पड़ जाती है गोलाइयों की, तो गोलाई की इस तरीके से कटिंग कर सकते हैं। तो ये देख रहे हैं इसमें जैसे कि हमारा जो पीछे की साइड है इसमें बैक साइड में कोपलाइट लगेगा, तो उसका भी मैं दिखाऊंगा आपको किस तरीके से आपको साइज छोड़ना चाहिए। ये आपकी पूरी कटिंग इस तरीके से हो जाती है। इसके बाद हमारे जो पीछे जैसे हम गोलाई के लिए इसमें जो अपनी बोर्ड की पट्टियाँ घुमाएंगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से इसमें। अब ये हमारा जो पीस लगेगा आप देख सकते हैं इसमें हमारा जो पीछे लाइट लगेगी उसके लिए हम बोर्ड में कटिंग कर रहे हैं, तो इसमें किस तरीके से घुमाना चाहिए वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें इस तरीके से अपना ये तैयार हो जाता है। बोर्ड की पट्टी हम लगा के अपने जैसे जिसमें हमारी लाइट लगेगी कोब लाइट, उसके लिए आपको 1.5 इंची कोब अंदर बनानी होती है, तो इस तरीके से बना सकते हैं। ये अपना कोब लाइट की तैयार हो चुका है। अब इसको मैं दीवार पर लगा के दिखाऊंगा आपको। इसमें पूरा ही कंप्लीट आपको मिलेगा तरीका किस तरीके से लगाना चाहिए, किस तरीके से आपका इस पर लैमिनेट लगता है या एक्रिलिक लगता है, तो उसको किस तरीके से फिट करना चाहिए, गिट्टी किस तरीके से करनी चाहिए, वो सारी चीज़ें मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दीजिए जिसमें नोटिस में आपको मिलता रहे। अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं अच्छी अच्छी जानकारी अगर आपको और भी लेनी है तो आप देख सकते हैं। इसमें इस तरीके से ही इसमें हमारे तार आ जाएंगे, जैसे जी हमारी वायरिंग है इस तरीके से ये हमने बोर्ड की पट्टी घुमा रखी है, ये कटिंग करके इस तरीके से आप घुमा सकते हैं, ये देख सकते हैं। इसके बाद अपना ये दीवार में हम इसको फिट कर रहे हैं और इसमें आपको जैसे सोल में लगाना, सीधा करके ही लगाना, सीधा होना चाहिए। अगर आप इसको दीवार में फिट कर रहे हैं तो इस तरीके से आप देख सकते हैं सोल में आपका आना चाहिए। ये ऊपर से नीचे तक आप देख सकते हैं ये सोल में होना चाहिए। ऊपर से हमारा जैसे ऊपर इसमें जैसे सोल मिल गया हमारा, तो ऊपर आप देख सकते हैं इसकी जो रोड है ऊपर मिल रही है और नीचे भी हमारा सोल में ठीक है। इस तरीके से आप सोल में देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं, सीधा होना चाहिए। और आपका ये जैसे आप सोल में खड़ा करते हो तो उसको सोल में ही होना चाहिए, टेढ़ा रहेगा तो आपका देखने में भी टेढ़ा लगेगा। इस तरीके से अपने निशान ले लें अपने गिट्टियों के, जहाँ पे आपको गिट्टी लगानी है। ड्रिल मशीन से आप ले सकते हैं, इसमें बिट बांध सकते हैं। जो हमारा ड्रिल मशीन का बिट होता है अपना, जैसे आपको जितना मोटा पेच लगाना उस तरीके से अपना होल कर सकते हैं, सुराख के निशान ले सकते हैं। अगर आपको जैसे स्क्रू कसने कील वाले में आप कील डायरेक्ट ठोक के अपने निशान ले सकते हैं डायरेक्ट। तो इसमें हमारे जो स्क्रू लगेंगे, स्क्रू के हिसाब से ये अपनी वायरिंग की जगह ये अंदर है, तो इसके अंदर हमारी वायरिंग आएगी। जैसे लाइट लगेगी इसमें हमारी, जैसे कि साइडों में लाइट जो लगाई जाती है उसके लिए हमने ये वायरिंग निकाल रखी है। तो इस तरीके से अगर आपको जैसे ये वायरिंग वाला तरीका जानना, किस तरीके से कोब लाइट कटिंग होती है, जैसे कि आपने LED light वाला देखा होगा सिस्टम, वो किस तरीके से कितने mm की कटिंग होती है, वो सारा कुछ दिखाऊंगा मैं। ये गिट्टी हमारी हो चुकी है, इसमें हैम्बर हमने करके गिट्टी, लक्कड़ की गिट्टी लगानी है आपको, प्लास्टिक की गिट्टी लूज हो जाती है, लक्कड़ की ठीक रहती है, पाइन की लक्कड़ की लगा सकते हैं जिसमें स्क्रू आसानी से टाइट हो जाता है। इस तरीके से आप देख रहे हैं, जैसे कि इस तरीका ये आप देख रहे हैं गिट्टी का, तो आपको प्रॉपर जो गिट्टी जितना लंबा स्क्रू लगाना 2 इंच या 3 इंच का, तो उसी हिसाब से आपको ड्रिल करनी होती है। जो हमारे हैम्बर होती है, हैम्बर मशीन से उतनी ही करनी होती है गिट्टी जितने आपको स्क्रू जरूरत है। इस तरीके से कटिंग कर सकते हैं आरी से, और अपना गिट्टी को अगर ओवर है तो उसको अंदर ठोक सकते हैं हथौड़ी से। इस तरीके से प्लान होनी चाहिए दीवार पे और अपनी ऊंची नहीं रहनी चाहिए गिट्टी। इस तरीके से आप अपनी कटिंग करके आप इसको प्लान कर सकते हैं। इसके बाद हमारे फिट हो गया बाहर से। अब ये हमारा जो HDHMR का पीस है ये लग जाएगा, जिसमें कि हमारा इस पर एक्रिलिक लगेगा। इसमें मैं एक्रिलिक का दिखाऊंगा आपको किस तरीके से कटिंग करना चाहिए, किस तरीके से हमारा एक्रिलिक का, जैसे कि हम एक्रिलिक फालतू लगा लेते हैं, माइका लगा लेते हैं, गोलाई में अक्सर फालतू ही रहता है। जैसे हम पीस लंबा लगाते हैं उसको आप रंदा लगा कर नहीं मिला सकते, तो इस तरीके से आप मिला सकते हैं, अपना देख सकते हैं। इसमें जैसे कि मैं आपको कटिंग करके दिखाऊंगा, ओवर है तो आप किस तरीके से कटिंग कर सकते हैं। ये हमारा फिट हो चुका है इस तरीके से अपना। इसमें हम एक्रिलिक लगा लेंगे चारों तरफ से, तो इसमें हमारा चारों तरफ से एक्रिलिक लगेगा। जो सनमाइका भी अगर आप सनमाइका लगाते हैं, सनमाइका भी चारों तरफ से लगा सकते हैं। एक्रिलिक सेट में ग्लोस ज़्यादा होता है, तो अगर आपको ग्लोस की ज़रूरत है तो आप एक्रिलिक यूज कर सकते हैं। ये देख रहे हैं, ये हमारे स्क्रू 1.25 इंची या 1.5 इंची के आप लगा सकते हैं, जिसमें कि आपका लूजिंग नहीं रहनी चाहिए कहीं पे भी। अगर आपका जैसे लूजिंग होगा, प्लान नहीं होगा, तो वहाँ पे कोई भी लैमिनेट लगाते हो, एक्रिलिक लगाते हो, तो वो ठीक फिनिशिंग से नहीं आता। तो फिनिशिंग आपको इसमें ही देनी होती है। जैसे आप एक कच्चा काम कर रहे हो तो इस तरीके से कर सकते हैं। उसके बाद अपना पक्का जैसे लैमिनेट लगाना, तो फिनिशिंग ज़रूरी है पहले। आप देख सकते हैं इसी तरीके से ये हमारे जैसे एक्रिलिक हमने इस पर लगा लिया। मैं आपको दूसरे पीस पर दिखाऊंगा किस तरीके से लगाया जाता है। ये कटिंग आप इस तरीके से रूटर से कर सकते हैं, ट्रिमर से। इसमें जो मैं आपको बिट दिखा देता हूँ कौन सा बिट लगता है, इसमें बिट के हिसाब से कटिंग कर सकते हैं। इसका जो हमारा टेप कटिंग वाला जो बिट आता है उससे कटिंग आसानी से कर सकते हैं। अगर आपको ये भी खरीदना है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये बिट आप ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। अगर आपका एक्स्ट्रा लैमिनेट होता है, एक्स्ट्रा आपकी टेप होती है PVC tape, उसकी भी कटिंग कर सकते हैं। एक्रिलिक सीट एक्स्ट्रा है तो उसकी भी कटिंग कर सकते हैं फिनिशिंग के साथ।
जिसमें ज़्यादा फिनिशिंग जो आती है तो इस तरीके से ये काम छोटे छोटे बारीक होते हैं, ये करने ज़रूरी होते हैं। रंदा लगाते हैं, रंदे से आपने देखा होगा कहीं पर ज़्यादा लग जाता है तो वो वहाँ पे ग्लोस पे निशान आ जाता है, तो ट्रिमर से आप इस तरीके से कर सकते हैं फिनिशिंग वाला काम, जिसमें आपकी फिनिशिंग अच्छी रहेगी और आपके जो काम की ये फिनिशिंग दिखेगी तो अच्छा लगेगा आपका काम। अगर आपके जहाँ पे फिनिशिंग नहीं दिखेगी तो वो देखने में अच्छा नहीं लगता। तो इस तरीके से फिनिशिंग आती है काम में। आपने देखा होगा काफ़ी हमारे वीडियो में जो हम दिखाते हैं तो उसमें फिनिशिंग तो आती है, तो इस तरीके से आती है। जो मेरे सब्सक्राइब आए थे उनको ये गोलाई काटने का तरीका जैसे नहीं पता तो वो जान सकते हैं इस वीडियो में देखकर, वो अपनी गोलाई किस तरीके से कटिंग करें उस तरीके से अपनी कटिंग कर सकते हैं, बना सकते हैं। कहीं पर आर्च का डिज़ाइन होता है तो ये ज़्यादातर आप देख सकते हैं, तो आर्च के काम जैसे आ जाते हैं तो उसमें फिनिशिंग की बहुत ज़रूरत पड़ती है, तो किस तरीके से फिनिशिंग करनी चाहिए तो आप ऐसा कर सकते हैं। इसमें रंदा नहीं लगेगा आपका टक्कर पे, और ट्रिमर से ही सफाई कर सकते हैं इसके जैसे एक्स्ट्रा है। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा गोलाई पे आपको एक्रिलिक कैसे काटनी चाहिए। आप देख सकते हैं इसमें ये हमारा वेट है जो आप देख रहे हैं, इसमें इस तरीके से वेट आता है। ये अपना जैसे आपको टेपर में कटिंग करना, गोलाई में करना, तो इसी में तीनों सिस्टम होते हैं, प्लान करना, प्लान का भी, गोलाई का भी, तो इसमें सभी तरीके आते हैं, तीन तरीके आपके हो जाते हैं। आप देख रहे हैं इसी तरीके से आपकी फिनिशिंग आ जाती है। जैसे कि हमारा एक्रिलिक है, कहीं पे लेमिनेट लगाते हैं, लेमिनेट एक्स्ट्रा रह जाता है, तो उसको फिनिशिंग इस तरीके से अपनी कर सकते हैं। अगर आपको कटिंग करनी है तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कटिंग किस प्रकार होती है। इसमें जैसे गोलाई का पीस होता है, गोलाई पे आपको कटिंग किस तरीके से करनी चाहिए। इसमें जो अगर हम एक्रिलिक लेते हैं तो वो दुकानदार ज़्यादातर यही सलाह देते हैं, जो माइका कटिंग करने वाला कटर होता है ना, उससे ही काट लो आप, उससे फिनिशिंग नहीं आती, एक्रिलिक सीट नहीं कट पाती, उसमें दिक्कत रहती है, कटर इधर उधर भागता रहता है तो उसमें निशान आ जाता है। कहीं पे भी अगर निशान आ गया तो वो वाइट सा नज़र आता है, क्योंकि इसके पीछे एक्रिलिक के पीछे एक पेपर लगा हुई होता है, पेपर थोड़ा सा हटा नहीं तो वाइट नज़र आता है एक्रिलिक में, तो वो बड़ी दिक्कत रहती है, वो देखने में अच्छा नहीं लगता, एक फिनिशिंग नहीं आती। और आपने देखा हो कोना इसका एकदम ही टूट जाता है, जैसे कि हम रंदे से इसको प्लान करते हैं या चोरसी से भी करते हैं ना, जैसे कि थोड़ा बहुत कोना वो निकला हुआ रहता है, तो फिनिशिंग में बड़ी दिक्कत रहती है। देख रहे हैं इस तरीके से एक्स्ट्रा पीस ये कट रहा है। अब ये देख सकते हैं गोलाई इस तरीके से आपको रूटर से काटनी है, जो आपका टेप वाला जो बिट है, जिससे हमारे अभी हम जिससे फिनिशिंग कर रहे थे उसी से ही अपनी गोलाई घुमा सकते हैं इस तरीके से। ये गोलाई आप देख सकते हैं, इसी प्रकार आपको गोलाई घुमानी है। पहले अगर आपको कटिंग करनी है, पीस कहीं का गोलाई का लगा रहे हो तो सबसे पहले आपको माइका लगा रहे हो, एक्रिलिक लगा रहे हो, पीवीसी लगा रहे हो, जो भी लगा रहे हो आप गोलाई में, तो जो आपका गोलाई का काम है वो पहले ही कटिंग करना होता है, उसके बाद आप इसको प्रेस कर सकते हैं इस तरीके से। उसके बाद अपने जैसे आप पहले कर लेते हो, जैसे कि हम गोलाई लगा देते हैं, कहीं से फूल जाता है पीस, तो वो भी बड़ी दिक्कत रहती है, तो पहले कटिंग कर लें, उसके बाद आप लगा सकते हैं, तो वो ठीक रहता है, आपकी फिनिशिंग के हिसाब से काम परफेक्ट होता है। इस तरीके से अपनी गोलाई की कटिंग कर सकते हैं रूटर से, अपना जो ट्रिमर है इससे अपनी कटिंग कर सकते हैं। अगर आपको कलम वाला जो कटर होता है उससे करनी है तो उससे जैसा आपको ठीक लगे वैसा कर सकते हैं, क्योंकि हमारा टक्कर पर हमने पहले अपनी टक्कर लगा ली है, उसके बाद हम कटिंग कर रहे हैं। देख रहे हैं एक्स्ट्रा पीस को इस तरीके से अपनी कटिंग कर सकते हैं और आप देख सकते हैं बिल्कुल फिनिशिंग के हिसाब से आती है। इसके बाद अपना ये रोटर आपको दोबारा घुमाना, जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें थोड़ा सा जो ये वाइट वाइट पन आ रहा है तो उसको फिनिशिंग इसी से ही करनी है आपको, इससे बढ़िया फिनिशिंग आ जाती है। और इसी तरीके से अपनी गोलाई फिनिशिंग कर सकते हैं। एक्स्ट्रा पीस आप इसी तरीके से अपना ट्रिमर से कर सकते हैं, जिसमें कि आपकी फिनिशिंग बढ़िया बनी रहेगी। अब इसके बाद हम इस तरीके से ये देख रहे हैं अपना फिनिशिंग भी आ गई आपकी। दोबारा आपने रूटर घुमाया तो आपका इस तरीके से फिनिशिंग आ जाती है, कहीं पे भी आपका उखड़ा हुआ सा नहीं लगेगा और आपकी फिनिशिंग ज़्यादा आ जाती है। अगर आप एक फिनिशिंग वाला काम कर रहे हैं ना तो उसमें इसी तरीके से आपको ट्रिमर से ही करना पड़ता है। जैसे कि आपका लैमिनेट है तो लैमिनेट का ध्यान रखें, कोने वोने नहीं टूटने चाहिए, फिनिशिंग तभी आपकी बनी रहेगी। तो इसको मैं लगा के भी दिखाऊंगा किस तरीके से कौन से एडहेसिव से लगाना चाहिए। अगर आपको इसका जानना तरीका किस तरीके कौन से एडहेसिव से एक्रिलिक अपना सेट लगता है, इसका वीडियो मैंने बना रखा है। पिछला वीडियो हमारा 2-3 वीडियो पहले ही इसका वीडियो मैंने अपलोड किया था, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं किस तरीके से एक्रिलिक का जो अपना लगाने का तरीका वो कौन सा एडहेसिव यूज़ करना चाहिए। बाकी मैं इसमें भी दिखा देता हूँ। ये हमारा गोलाई का पीस हमने काट लिया। इसके बाद हमारे ये फिट हो जाएगा। फिट करने के बाद हम इसकी एक्रिलिक बाद में प्रेस करेंगे। अब मैं आपको दिखाऊंगा वो भी। ये देख सकते हैं ये हमारी दीवार पर लगेगा। ये गोलाई का पीस हमारा तैयार हो चुका। अब इसमें जैसे हमें स्क्रू लगाने तो स्क्रू हम लगा सकते हैं, जहाँ पे भी हमें स्क्रू की ज़रूरत है वहाँ पे हम अपने स्क्रू टाइट कर सकते हैं। उसके बाद हम अपनी एक्रिलिक लगाएंगे। जैसे कि हमारी फिटिंग करनी होती है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। कोरा पीस अपना लगाना तो उसके बाद आपकी एक्रिलिक लगती है। स्क्रू के जैसे तार जहाँ पर ज़रूरत है तार अपनी वायरिंग निकाल सकते हैं। जैसे हमारी लाइट की जो वायरिंग घूमेगी, कोप वाली लाइट लगेगी। ये देख रहे हैं अपना 1.5 इंची हम टेपर देते हैं, जो हमारा जो अंदर कोप बनाए जाते हैं 1.25 इंची या 1.5 इंची इस तरीके से कोप बना सकते हैं। 1 इंची बनाते हैं वो कम रह जाती है, तो इस तरीके से अपना ध्यान रखें। आपको जो नीचे से थिकनेस देनी होती है वो 0.75 इंची कम से कम होनी चाहिए, जिसमें कि आपकी LED light चमकती नहीं है, तो उसमें लाइट जब जलती है जब भी उसकी रोशनी नज़र आती है तो वो अच्छा लगता है। आपके बाहर से नज़र नहीं आनी चाहिए लाइट आप लगाते हो। तो इस तरीके से अपनी वायरिंग के जहाँ पे ज़रूरत है यहाँ पे हमारी लाइट लगेगी, तो उसके लिए हमने ऊपर से कटिंग जो करा है उसमें जो होल किया हमने, जो सुराख किया तार का जो वायरिंग का, ये देख रहे हैं हमने स्क्रू इस तरीके से आपको टाइट करने हैं। इसमें हमने गिट्टी पहले ही कर ली थी, जो हमारे पीस पहले ही लगा हुआ था। उसके बाद हमने इसके जो एक्रेलिक काटी खोल के काटी है इसको पीस को, इसमें हमारी एक्रेलिक कटिंग करने के लिए हमने इसको खोला था। पहले हमने इसको ऐसे ही लगा दिया था, फिट कर दिया था। आप इस तरीके से लगा सकते हैं। स्क्रू जो हमने लगाए इसमें मैं दिखा देता हूँ आपको, 3 या 4 इंची की, जैसे कि आपका 1.5 इंची हो जाता है, थिकनेस हो जाती है, 2 इंची हो जाती है, तो 4 इंची के स्क्रू यूज कर सकते हैं, जिसमें कि मजबूती बनी रहती है। लंबे पेज लगाने ज़रूरी हैं और आपको टाइट करने हैं। अगर आप नेल्स लगाते हैं, जो कील लगाते हैं 10 नंबर के, 4 इंची 10 नंबर, 3 इंची 10 नंबर, उससे भी फिक्स कर सकते हैं, कीलों से भी कर सकते हैं। स्क्रू का ये रहता है कि आप इसको खोल सकते हैं, फिर इसको बाद में फिट कर सकते हैं, उसके बाद अपनी लेमिनेट लगा सकते हैं।
इस तरीके से ये हमारा ये लैमिनेट का पीस है, आप देख रहे हैं, इसको हम फिट कर देंगे। इसी तरीके से ये हमारा पहले फिट हो गया दीवार में, उसके बाद हम अपना एक्रिलिक वहीं पर लगा देंगे जहाँ पे हमारे जब हमने कटिंग करी थी। इस तरीके से ये एडहेसिव आप देख रहे हैं प्रोबॉन्ड एक्रिलिक सीट जो चिपकाने का जो सही जो ग्लो है वो प्रोबॉन्ड है। अगर आपको लगाना प्रोबॉन्ड लगा सकते हैं जो पीडी लाइट का आता है। इस तरीके से अपना गोलाई का पीस अपना इसमें फिट कर सकते हैं। ये देख रहे हैं अपना तार जहाँ पे अपना निकालना वहीं पर निकाल सकते हैं। अगर आपको कटिंग करनी है पहले कटिंग कर सकते हैं, बाद में दिक्कत हो जाती है। पहले ही कटिंग करके अपने तार की जहाँ वायरिंग की ज़रूरत है वहाँ पे अपनी निकाल सकते हैं, लाइट के हिसाब से जैसे ज़रूरत है आपको। इस तरीके से अब ये हमारा फिट हो गया एक्रिलिक का पीस। अब इस पर हम टेप लगा देंगे। जैसे कि हमारा ये फिट हो चुका है तो इस तरीके से आप देख रहे हैं चारों तरफ से टेप लगा देंगे, फिर अपना ये कंप्लीट है। उसके बाद अपनी टेप हटा देंगे। इसमें जो एडेसिव सूखने का टाइम जो लेता है, इसमें एक्रिलिक में 4 घंटे कम से कम लेता है सूखने का टाइम। एक्रिलिक में, माइका में प्रोबॉन्ड बहुत कम काम करता है, लंबा समय ले लेता है, लंबे समय के बाद ही सूखता है, 10-12 घंटे 24 घंटे भी ले लेता है सूखने के लिए, ज़्यादा समय ले लेता है। तो प्रोबॉन्ड आप एक्रिलिक में या पीवीसी में ही यूज करें। उस अगर आपको लैमिनेट में करना है तो आप दूसरा ग्लो यूज कर सकते हैं जो लैमिनेट वाला होता है। तो ये अपना एक्रिलिक के लिए और पीवीसी टेप के लिए, पीवीसी माइका के लिए ही बना है। सनमाइके के लिए आपका दूसरा एडिसिव है। ये इस तरीके से अपने टेप लगा देनी है। ये हमारा पूरा कंप्लीट पीस है, फिक्स है, कहीं पे भी इसमें जो एक्स्ट्रा नहीं है, हमने पहले ही कटिंग कर ली थी। इस तरीके से अपना एक पीस मिला सकते हैं। ये देख रहे हैं पूरा कंप्लीट है, ये टेप हमने लगा दी है। दूसरा हमारे ये दूसरा जो हमने बना रखा था आर्च, इस तरीके से अपना बना सकते हैं। अगर वो आपको और भी जानना है तो उसका
जैसे कि दोस्तों आपने देखा ये गोलाई का किस तरीके से हमने कटिंग करा था, ये गोलाई का जो लैमिनेट लगाया, जो हमने एक्रिलिक सीट लगाई थी वो किस तरीके से कटिंग करी थी, और ये हमने जो गोलाई काटी है ये भी किस तरीके से काटी है, इसका भी मैंने पूरी जानकारी आपको दी थी। इधर जो हम लगाएंगे लूवर्स लगाएंगे, तो लूवर्स का मैं आपको दिखाऊंगा किस एडिसिव से लगता है लूवर्स। आपने देखा होगा काफ़ी वीडियो में देखा होगा वो किसी भी एडिसिव से लगा देते हैं, तो उसका मैं एडिसिव दिखाऊंगा आपको कौन से एडिसिव से लगाना चाहिए और कम समय में बिना कील के भी आप एक लूवर्स को लगा सकते हैं। जो आप देख रहे हैं ये लूवर्स यहाँ पर रखा हमारा, ये दिखा तो ये लूवर्स लगे रखे हैं, तो इसको लगाने का तरीका मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा आपको, जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें दिखाऊंगा, पूरी जानकारी मिलेगी। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अगर अच्छा लगा डिसलाइक दे सकते हैं। अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहते हैं, ऐसा अच्छा वीडियो फिर लेकर आएंगे आपके लिए। आप अपना रखिए ख्याल, अगली वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे। Thank you friend.